भले ही कॉंग्रिस में पार्टी उपाध्यक्ष राहूल गांधी को पार्टी की कमान सौपनी की बातें उठ रही हो या फिर पार्टी अध्यक्ष बनानी की माग लेकिन कही न कहीं कॉंग्रिस में पगावत के सोर अभी भी देखने को मिल रहे है ऐसा हम इसके बोल रहे हैं क्योंकि एक विधायक ने अपनी ही पार्टी को चोर बताया है दरसले कारिकरम के तोरान करनाटक से कॉंग्रिस विधायक एन राजन्ना के बागी तेवर नजर आये हैं उन्होंने खुद की पार्टी पर चोरो की पार्टी का आरोप लगाया है उन्होंने कहा कि यहां इमानदारी का सम्मान नहीं किया जाता है और ना ही काम की इस्जत होती है इस पार्टी में इमानदारी और निस्टा की कोई जोतर नहीं है इतना ही नहीं राजुन्ना ने कॉंग्रिस पर बड़ा हमला बोलते वे कहा कि मैंने पार्टी के लिए गड़ी महनत दी लेकिन कभी इज़त नहीं हुए तो यह है कॉंग्रिस का हाल जहां खुद के विधायक ही पार्टी पर ऐसे गंभीर आरोप लगा रहे हैं वैसे ये पहली बार नहीं है जो पार्टी के अंदर से बगाविती सुर सुनाई दिये हूँ इससे पहले भी पार्टी के कैज़ित हाईकों ने पार्टी आला कमान और राहुल गांधी के काम करने के रवये पर प्रश्न चिन खड़े कर दिये थे इस्टोरी को लेकर आप अपना फीडबैक हमारे कमेंट बॉक्स में देज सकते हैं और हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले एनमेफ न्यूज की रिपोर्ट